Hello students, hope you all are fit and fine. So students, today we will start the chapter number 1 for the revision purpose. So very first we will start the uh, topic successor and predecessor. So students, जैसा कि आपको मैंने जूम क्लास में भी समझाया था सक्सेसर और प्रीडेसर क्या होता है? प्रीडेसर होता है जो नंबर बिफोर होता है and the successor is the number after. Predecessor में हम जो नंबर दिया होता है उसमें से माइनस वन करके फाइंड आउट करते हैं और सक्सेसर को हम नंबर में से प्लस वन करके फाइंड आउट करते हैं। जैसे देखो मेरे पास ये एक नंबर है one two four five six. अब मुझे इसका प्रीडेसर फाइंड आउट करना है तो मैं इसमें से माइनस वन करूँगी तो मेरे पास ये प्रीडेसर आ जाएगा। अगर मुझे सक्सेसर फाइंड आउट करना है तो मैं इस नंबर में वन ऐड करूँगी तो मेरे पास सक्सेसर आ जाएगा। ठीक है, ये था इजी नंबर। अगर आपको नाइन नाइन वाला या ज़ीरो ज़ीरो वाला नंबर आ जाए तो आप बड़ी केयरफुली उसको फाइंड आउट करोगे। आप साइड में रफ वर्क में भी उनमें ऐड और सब्ट्रैक्ट करके देख सकते हो। जैसे आपके पास ये नंबर है, आपको प्रीडेसर फाइंड आउट करना है तो आप जब इसमें वन माइनस करोगे तो आपके पास ये वाला नंबर आ जाएगा। ठीक है, पर जब आप इसमें इसका सक्सेसर फाइंड आउट करने के लिए प्लस वन करोगे तो आपके पास ये फाइव डिजिट से सिक्स डिजिट वाला नंबर बन जाएगा। ठीक है, आप ये पहले कर चुके हो, आपके लिए न्यू कॉन्सेप्ट नहीं है बेटा, फिर भी इसकी प्रैक्टिस करोगे आप। उसके बाद आपके पास है कंपैरिजन। जब हम दो नंबर्स के साथ कंपैरिजन करते हैं, उनका आपस में कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन मीन्स हम बड़ा या छोटा देखते हैं, ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट। फर्स्ट होता है हमारे पास, जैसे कि ए पार्ट में है कि one two three four five digit वाला नंबर, इस साइड भी फाइव डिजिट वाला नंबर, तो आप इजीली चेक कर सकते हो that which number is greatest. So here the thousand place that, that is thousand place that is 71, and here also the 71 is same. So we will next, uh, see the hundreds place. So here is 300 and here is 800. So 800 is greater, so we will, uh, put the sign in the, uh, according to the this number. ठीक है, तो हम इस साइड पे साइन पुट करेंगे। अब जो दूसरा है हमारे पास वो है, इसमें से देखो, इसमें भी हम सिक्स डिजिट वाले दोनों साइड पे ले रहे हैं, इसमें भी जो फर्स्ट है लाख वाला डिजिट सेम है, और उसके बाद टेन थाउजेंड वाले देखो, इसमें यहाँ पे फोर्टी एट थाउजेंड है, यहाँ पे ट्वेंटी एट थाउजेंड है, तो फोर्टी एट थाउजेंड वाला ग्रेटर हुआ तो हम ये साइन इस साइड पे लगाएंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक और केस भी आपको फेस करना पड़ सकता है जिसमें एक साइड पे थ्री फोर या फाइव डिजिट वाला नंबर हो और दूसरी साइड पे फाइव या सिक्स डिजिट वाला नंबर हो, तो आप इजीली वहां से समझ सकते हो कि जो ज़्यादा डिजिट वाला नंबर होता है वो बड़ा होता है। ठीक है बेटा, उसके बाद हम करेंगे ascending order. So what is ascending order? Ascending order में हम क्या करते हैं? असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले तो हम देखते हैं कि हमारे पास कितने डिजिट वाले नंबर हैं। फिर उसके बाद हम असेंडिंग ऑर्डर में कैसे नंबर्स अप्लाई करते हैं? पहले सबसे छोटा नंबर, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा नंबर। अब देखो हमारे पास ये लैख डिजिट वाले नंबर हैं, लैख प्लेस वाले नंबर। तो यहाँ पे लैख वाला जो प्लेस है वो सब में सेम है, लैख वाला डिजिट जैसे फाइव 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 सब सेम है। उसके बाद हम देखेंगे टेन थाउजेंड वाला, ये नाइन्टी है, ये नाइन है, ये थर्टी नाइन है और ये थ्री है। तो हम देखेंगे कि कौन सा सबसे छोटा है, थ्री वाला। तो we will write this number very first, five lakh three thousand nine hundred fifty six. उसके बाद फिर हम लिखेंगे ये वाला five lakh nine thousand three hundred fifty six. Then we will write five lakh thirty nine thousand fifty six and in the last that is greatest number five lakh ninety thousand three hundred fifty six we will be right here. Clear? पर इसका जो ऑपोजिट होता है वो होता है डिसेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, इसका जो उल्टा होता है वो डिसेंडिंग ऑर्डर होता है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में भी हमारे पास फोर नंबर्स दिए हुए हैं। तो हम डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखते हैं? डिसेंडिंग ऑर्डर में हम सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर लिखते हैं, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। इसमें देखो हमारे पास जो लैख प्लेस वाला नंबर है वो उसमें भी सारे डिजिट सेम है हमारे पास। उसके बाद हम देखेंगे थाउजेंड्स वाले, यहाँ पे फोर्टी थ्री है, यहाँ पे थर्टीन है, यहाँ पे थर्टी वन और यहाँ पे फोर्टी वन। अब क्योंकि डिसेंडिंग ऑर्डर है, हमें बड़ा नंबर लिखना है, तो इसमें सबसे बड़ा नंबर है फोर्टी थ्री वाला। तो हम लिखेंगे seven lakh forty three thousand one hundred eighty six. Forty three से छोटा थाउजेंड में आता है forty one. Then we will write seven lakh forty one thousand three hundred eighty six, then seven lakh thirty one thousand four hundred eighty six and in the last we will write seven lakh thirteen thousand four hundred and eighty six. Clear? In the next, here we have that write the smallest and greatest four digit number using the digits. अब हमारे पास ना डिजिट्स दिए हुए हैं और इन डिजिट्स की हेल्प से हमें फोर डिजिट वाला स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट दोनों नंबर्स बनाने हैं। Then how we will make it? See, smallest number. अगर तो हमें स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, नो दिस इज रॉन्ग। अगर हमें स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो हम ये नहीं लिखेंगे। देखो यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए क्या किया था, मैंने यहाँ पे ग्रेटेस्ट नंबर लिख दिया था। ठीक है, तो हम ये नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे बनाएंगे स्मॉलेस्ट नंबर। वो कैसे? स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो सबसे पहले हमारे पास small number, then greater number, then greater number and the last greatest number. हमें फोर डिजिट नंबर ही बनाना है तो हम यही बनाएंगे।